प्रस्ट अफॉल लेट मीचेक कि आप लोगों को मैं पहुच रहा हूं कि नहीं अब अ अ हुआ यह सुरू हो गया चले बच्चो फर्स वाल मैं आपको बता दो कि यह जो लाइव स्ट्रीम हो रहा है हमारा आने के वी वारियर्स ओफिशिल यूटूब चैनल है उसी के मादम से हो रहा है इतना बढ़िया आप लोग सारी एक स्क्यूट कर पाते हैं ठीक है यहाँ पर देखेगा अल दोब्स वारियर सबसे पहले मैं आपको बैच का इंफर्मेशन दे देता हूं बैच का इंफर्मेशन जो है देखेगा प्राइसिंग प्लान तो आपको पहले ही दिया है मैंने सबसे पहले पाइसे की बात की है और रेफरेल कोड मेरा है सुनील.गुक्ता यू कैन यूज दिस फर आल दा सब्सक्रिप्टिशन और गेट 10% आफ अभी देखेगे एचिंवर्स बैच है डेटेल बैच कोर्स यह 23 तारीक से शुरू हुआ है यानि आज से ही शुरू है फाइब डेज फाइब टॉपिक और जो है फाइब पीम का चल रहा है कोर्स हमारा जैन आप लोग आईएगा लगाता राते रहिए देखें यहां पर मैं जनल स्टुडीज करा रहा हूं तो शुरू करते हैं आज का आज का टॉपिक जो है बहुत इंपोर्टन टॉपिक ह तीन मेने का अगर आप लेते हैं तो 4000 का कोर्स पड़ता है और अगर चे मेने करेते हैं 6400 का कोर्स पड़ता है और एक साल का 8000 का इसमें 10% OFF हो जाएगा when you use the code ये sunil.gupta कोई स्पेस नहीं विना स्पेस के यूज करिएगा 10% OFF मिल जाएगा ठीक है ना आज ही बचो सभी लोग जो लोग भी यहां पर लाइव आना चाहते हैं आपके लिए मैं आज एक बहतरी टॉपिक लेके आया हूं आप लोग ये टॉपिक का इंतजार कर हा रहते शायद और तॉपिक है वाइल लाइफ और इस बातर बात ये हैए हण को बता दिजीका आप ले अप加श्चा बता दीजिएगा बहुत अच्छा topic आज में कराने जा रहा हूं ठीक है wildlife and its protection वन्ने जीव यानि कि इसका topic का नाम होता है वन्ने जीव और उसका संरक्षन लगातार इस topic के बारे में बच्चे डिमांड करते रहते थे जैहन जैहन ठीक है ना तो इस topic को हम शुरू करने जा रह रूपता है और verified plus educator हूँ इस category का और मेरी qualification आप देख सका है Masters और NetJRF SSB दिया है NDA CTS का 14 साल का teaching experience है और अने जून 2019 से मैंने ज्वाइन किया हूए और plus educator के रूप में आप लोगों की सेवा कर रहा हूं आज का जो अगला topic है अगला मलब देखे मेरा profile को follow कर लेना बच्चे आप profile follow करेंगे तो आपको सारा updates मिलता रहेगा ठीक है ये जान बूचके में सारे देखे कर देता हूं काम achievers match एक चल ला है आप सबको पता है जो लोग नहीं जानते हैं उनकों बता दो achievers match चल ला है जिसमें मैं classes ले रहा हूं है ठीक है बच्चे इसके अलावा आप अगर पर ये बैच चल ला है आप लोग इसको भी जोइन कर सकते हैं इसके बाद देखे प्रहार बैच है एक है प्रहार बैच उस पे भी आप class ले सकते हैं देखेगा कोई भी अगर आपको plus course subscribe करना है clear cut में बता रहा हूं बच्चे कोई भी plus course subscribe करना है तो sunil.gupta ये code लिख लिज या नहीं कि 1.0 के बादे में अब देखें ये topic बहुत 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 इन topic है how to join plus देखे दा अनेगड़मी का app जो है download करिए आपके पास app है ना प्वहन में application है इस application में जाईए और इस application में subscribe now करके आता है green color का ठीके ना subscribe now है इस पर जो है आप करिएगा और उस subscribe now कि जब करेंगे आप click तो उस subscribe now पर click करने पर आपको page आजाएगा fees का ठीकर ना तीन महीने च्छे महीने एक साल दो साल जो भी है जो इसा भी आएगा पेज आजाएगा और उसके according आप आप जोईन कर सकते हैं प्लस कोर्स के बारे में ही बता रहा हूँ बेटा राजदीप प्लस कोर्स आप जोईन करना चाहते हैं तो प्लस कोर्स के लिए जो है आपको जब भी जो है प्लस कोर्स अपना जो है एडिशनल कोर्स है बढ़िया कोर्स होता है ठीक है न और उसमें जो है आपको कर देंगे चले करिए प्लस पर आजाईए प्लस प्लेटफॉर्म पर आईए अगर कोई दिक्कत होती है तो मुझे आप बताईएगा ठीक है न समझ गया है या वच्छे ठीक है मुझे ही बता रहे हो और क्या बेटा राजदीप और किसको बता रहे हो और कौन है मैं आपको ही बता रहे हो बेटा आज का टॉपिक शुरू करते हैं और टॉपिक के लिए बहुत सारे बच्चे आ रहे हैं तो टॉपिक है आज का वाइल्ड लाइफ और वाइल्ड ल पीम ये चल रहा है हमारा और इसमें जो है आज थर्ड डे है याद अखिएगा मंडे टू फ्राइडे आपकी क्लास चलेंगी इसमें तो वाइल लाइफ वन्य जीव की जब बात होती है तो देखेगा वाइल लाइफ दो प्रकार का होता है वाइल लाइफ दो प्रकार का होता है क्यों जा रहे हो घिटा क्लास तो कर लो पूरी क्लास तो पहले कर लो फिर बाद में जाहाओosit जो डेवरेफ लाइच dopर दो छीव जन्तु घे ना तो स स्लूर और वन्य हृना दो तरह की चीजे होती है याद 2 बात करते हैं वर्ड़ में अगर हम वर्ल्ड की बात करें तो वर्ल्ड में लगबग 130 लाख वर्ल्ड में 130 लाख यानि 13 million species हैं clear है ना और अगर इंडिया की बात करें तो इंडिया में भी लगबग लाख डिल लाख हैं 75-76 जा तो फूना है 76,000 species जो है फूना की है और इतने ही लगबग जो है 60-70 हजार species जो है flora की है clear है ना तो यहाँ पर यह आ रखना आप लोग इसको wildlife का यह basic clear समझ में आया wildlife होता क्या है flora and fauna क्या होता है यह clear है कि नहीं आगे बढ़ा जाए flora and fauna बहुत important topic है बहुत सारे exams में आता है जितने लोग है सबसे पहले तो आप लोग like ठोको यार और आप इसको अपने थोड़ा सा share भी करिए like और share दोनों करिए तब ही मजाएगा बच्चे है ना चले flora and fauna के बाद देखेगा इंडिया जो है अगर देखा जाए इंडिया का number तो इंडिया जो है world का 12th largest mega bio-diversity सबसे ज्यादा bio-diversity वाला country है बात समझ रहे ने और अगर देखा जाए तो इंडिया में 47,000 थाउजन प्लांट श्यादा जाते हैं मैंने बताया ना और याद रखेगा bio-diversity का मतलब आपको समझ में आ रहा होगा next page चला जाए बचे मैं सभी को यह invite कर रहा हूं classes करने का बहुत important class आज का चल ला है चले अब आपको पता है wildlife खत्रे में है do you know the wildlife is in danger wildlife खत्रे में है पता है आपको देखेगा अगर हम 1970 से ही देखें तो 58% wildlife खत्म हो चुका है और अगर ऐसा ही रहा तो only 2021 1970 से लेकर 2020 और 2021 तक ही बात करा जाए तो wildlife पूरी तरह से खत्म होने के कगार पर आ गया है बात समझ रहे ना तो इसका मतलब यह है कि wildlife is in danger वन जीव बहुत ज़्यादा खत्रे में है clear है ना वन जीव बहुत ज़्यादा खत्रे में है आगे बढ़ा जाए बच्चे नेक्स देखा जाए अगर हम देखें wildlife के बारे में तो wildlife का एक और point आपको मैं बता रहा हूं समझिएगा ठीक ना wildlife का एक और point मैं बता रहा हूं उसको भी समझने का कोशिश करिएगा देखेगा कुछ animals हैं कुछ animals हैं उनको ध्यान देजिए सबसे पहले आपको देखना होगा टाइगर टाइगर समझने ना टाइगर 1911 में अगर इसकी population देखी जाए तो world में इसकी population लगबग एक लाख थी वर्ल्ड में इसकी population एक लाख थी लेकिन अभी की condition में अगर देखा जाए at present यानि की 2018 की जो census है उसके according world में मात्र around 4000 है 3850 है लगबग मैं कह रहा हूं लगबग 4000 है अगर टाइगर की population इंडिया में देखा जाए इंडिया में देखा जाए तो लगबग समझ रहे ना हेलो राजपार जी यहाँ पर देखेगा अगर इंडिया में देखा जाए ताइगर की population तो 1911 में लगबग टू थर्ड अफ वन लाग यानि 67,000 टाइगर्स वर बेर इन इंडिया और ये 2018 के टाइगर्स अंसस तक लगबग 2967 के करीब टाइगर्स रहे गया है मतलब इंडिया में भी टाइगर्स का नंबर जो है ये पूरी तरह से डिसेंड होता गया है घटता गया है क्लियर है ना तो ये सब घटने का कारण क्या है only reason is hunting एक क्लियर हुआ केवल अकेला reason है hunting टाइगर्स के खतम होने का रीजन अलग है hunting एक और जानवर की बात बना रहा हूँ house sparrow house sparrow नांग जनते हैं गौरईया गौरईया लाखों की संख्या में पहले देखते ताब एकदम खतम है तो गौरईया के खतम होने का कारण क्या है वाई house sparrow इनका खतम हो गया तो याद अगिएगा एक है mobile टावर रेडियेशन mobile टावर रेडियेशन है इसके विज़े से सर modern history राचमार अगले मंडे से में modern history के कुछ topics लेके चलूंगा कराऊंगा परशान मत होई इसके विज़े से यह house sparrow भी घटते जा रहे हैं इसके अलमा अगर हम बात करते हैं about जो है सम अनिमल्स बहुत सारे अनिमल्स खतम होते जा रहे हैं आप देखे एक बर्ड आता था डोडो डोडो बर्ड कहां पर पाया जाता है बताईए डोडो बर्ड नाइंटीन सिक्स्ट चीज हमें यानी साथ के दसक में यह पए जाता था इन मौरिशास और ये फैदरलेस यानी कि पंक के बिना वाला बक रिक ठी था और ये पक्षी जो है दुझा से समाप्त हो चुका है डोडो बर्ड ये एक्स्टिंट हो गया है यानि कि क्या हो गया है विल्पत हो गया आज में इन सब चीजों को चर्चा करेंगे तो याानि कि wildlife खत्रे में है तो आगर wildlife खत्रे में है तो reason क्या है यह हमें देखना है यह कंडे acquies क्कष कशल रिखिए होने होने का बता कि वह कर देकर मेनखतरा पता क्या क्या है habitat, destruction, degradation, fragmentation यानि कि जो उनका आवास है ये बिटा मैं कुछ छुने हुए topics लेके आ रहा हूं आज हमारा ये wildlife का topic चल ला है है ये wildlife का topic चल ला है जिसमें हम कुछ आपको बता दे जा रहा है ठीक है ना wildlife का topic बढ़िया topic चल ला है आप देखें पहली बार तो उनके आवास पर खत्रा हो रहा है जहां पर ये रहते हैं उनको लोग में चीज यही है कि इसको कहते है deforestation कह सकते ना deforestation यानि कि वन का कटना राजमार जी पूरा हिंदी में नोट्स भी पूरा हिंदी में हर्चीज हिंदी में लिखा जाए ओके ओवर exploitation of the habitat resource यानि की जो habitat है जहां पर रहते हैं उनको exploit करना वहां से पेड़ों को काटते जाना hunting जानते न शिकार होता है या आखेट होता है आपको बता है सबसे बड़ा जो है यह भी एक है और पोचिंग climate change pollution पोचिंग भी यही अतिकरमण होता है पोचिंग मतलब क्या होता है अतिकरमण तो यह सब चीजे जो होती है ठीकर यह सारी चीजे जो है क्या है wildlife वन ने जीव के लिए खत्रा होती बात समझ में आया आगे बढ़ा जाए देखेंगे next देखेगा यह सारी जीजे हमें परशान करती वाइटलायफ को हमारे परशान करती है ठीक है अब देखेंगे point इसको स्मझने का कोशिच करिएगा कि हमारे सम्धान में Constitution में सम्धान में wildlife को बचाने के लिए क्या effort किये गये है क्या point लाए गए है देखेगा हमारा जो सम्मिधान है वो सम्मिधान में पहला तो article 48A और article 51A यह article 48 आपको पता है यह 42 में सम्मिधान संशोधन से जोड़ा गया और यह भी 42 में सम्मिधान संशोधन से जोड़ा गया है ठीक है दोनों का मतलब क्या है article 48A हो चाहे article 50A यह fundamental duty है हमारी duty है कि हम natural environment, forest, lake, wildlife इन सब को बचाएं और 48A में DPSPA सरकार की जो है directive principle दिया गया है state अपनी ऐसी policies बनाए जिससे इनको फायदा हो clear है ना आगे आगे चलते है next point जैसा कि आपको देखते है सरकार ने क्या किया है सरकार ने wildlife को बचाने के लिए क्या किया है सबसे पहली बाद वन्य जियू संरक्षन अधिनियम याद हना सरकार ने wildlife protection act 1972 लाया है और सी के द्वारा ही national park wildlife centuries बगेरा बनाए गये है project tiger भी बनाए गया है और इसी की वज़े से देखे 30% tiger की population बढ़ती गई है 1400 से बढ़के आज ये 3000 के करीब हो गए है 1400 से बढ़के ये 3000 के करीब tiger situation क्या हो गया है देखे ये बाद समझ लिजेगा अगला point देखा जाए wildlife protection act है क्या देखेगा भारत सरकान ने अगर हम देखा जाए भारत सरकान ने देखे कुछ चीज़ें याद अतना पहला देखेगा wildlife protection act देखेगा wildlife protection act यानि one is you समरक्षाण अग्म कब मनाये गया है one is you समरक्षन अधिनियम पता नहीं क्यों आ जा रहा है बोड़ी चेंज हो जा रहा है wildlife protection अधिनियम 1972 में आया है इसके अलमा आपसे कोशन और आता है forest protection act विरंदर से वागलो यानि one समरक्षन अधिनियम ये भी याद रखना है one समरक्षन अधिनियम कब आया है 1980 के दौ़ा में आया है और एक है environment इसके लिए बहुत सारी चीज़ें और की गई है और इसके लिए बहुत सारी चीज़ें और की गई है अब देखे एक और आप बात है अतफिएगा ये सब चीज़ें आपको पता होना चीज़े ठीकरा ये सारी बातें आपको clear पता होना चीज़े यहाँ से कोशन सीड़े सीड़े आएगा अभी देखे 1986 और 1972 1980 ये तीनों पर कोशन बना हुआ है प्रिवेश एरूट उठा के देखिए और यहाँ से कोशन मिलेगा आपको ठीकरा आज की जो है टॉपिक में यही मैं बता रहा हूँ वाइल लाइफ का प्रोटेक्शन ठीकरा तो आप लोग इसको जोईन कर सकते हैं आप मेरे बैचेस को जोईन कर सकते हैं प्लस बैचेस को जोईन कर सकते हैं इसके बाद अगला पॉइंट देखा जाए नेक्स पॉइंट देखेगा यहाँ पर अगला पॉइंट जो आता है wildlife protection act में कितनी अनुसुचिया हैं से शेडूल हैं याद रखेंगे भाई कौन-कौन है आप लोग हाई हेलो तो कर दीजे देख न wildlife protection act में 6 schedules हैं यह आप क्याद रखेंगा और 6 schedules में देखें पहला जो schedule है पहली अनुसुची पूरी तरह से जो इंडेंजर्ड बहुत खत्रे की स्पीसीज हैं उन पर बात करता है और इस पर जो है रिग्रस protection की बात की गई है जैसे इसमें टाइगर है ब्लैक बल्क काला हिदन हिमालें बीर है और या ब्लू वेल है और यह नंबर वन शेडूल में पहली अनुसुची अब देखें कि दूसरी अनुसुची अगर देखा जाए तो इसमें भी अनिम्स जो है उनको हाई protection की जरूरत ये इनके व्यापार को भी रोखा गया है लेकिन अगर हुमन लाइट पर इनका जो है आ जाए लेकिन स्केडूल अलग है अनुसुची अलग है लेकिन है बात वही जैसे इसमें कोहिनी और आता है आसमीज मैक बेंगाल हनुमान लंगूर लार्ज इंडिन के विट इंडिन फॉक्स लार्ज कश्मीरी फ्लाइंग स्क्वेरल कश्मीरी फॉक्स वोगेरा इन दोनों का अंतर लेकिन यह प्रोटेक्टेड होते हैं खत्रवाले लिवर्टे इनको माने पर पेनल्टी जो है कम होती है as compared to 1 & 2 1 & 2 में जो है जितनी होती उसमें इहां कम होती जैसे हिमालेंडरेंट हाइना फ्लाइंग फॉक्स मालवाटरी तेंक इस फ्लाइंग फॉक्स है इसका नाम आता भी अनुसूची क्या बताता है ये एनिमल्स की लिस्ट है जिसको आप हंट कर सकते हैं यानि इनको मार सकते हैं जैसे माइस है रैट है common crow है fruit bat है यानि चुहा मारने पर आपको कभी jail हो सकता है चुहा मारने पर कोई jail होता है कववा मारने पर jail होता है चोटे चोचुहिया मारने पर jail होता है कभी नहीं होता है तो ये जो है आप मेरे profile को follow करिए unacademy के और unacademy के profile को follow करने के साथ साथ आप मेरे six में देखे का है इस schedule में जो है ऐसे plants plants आते हैं देखे wildlife protection थेंक्यू थेंक्यू कनिश्क देखे wildlife protection act जो है उसमें जो पहले पांच है animals के लिए है और छठा जो है plants के लिए है जैसे ऐसे plant जिनकी cultivation नहीं हो सकती यह picture plant blue vanda red vanda कुथ वगेरा यह सब क्या होते हैं इनको अगर लगा दोगे ना तो यह animals को खा जाएंगे समझ मैं है यह animals को खा जाते हैं यह picture plant होगेरा होता है इनको common खेती करने पर मना कर दिया गया है तो यह wildlife protection के छे देखे अब मैं बता रहा हूँ wildlife protection के कितने अनुसूची हो गई छे schedule हो गई वन और टू में animal protection जादा है लिस्ट अलग है और इनमें जो है अधिक जो है आपको payment मतलब जो है क्या कहते है हर जाना भरना पड़ेगा नुकसान जादा हो जाएगा और three और four में भी animals की list है लेकिन इनको सब को मार नहीं सकते है बस amount पाच्वे में जो है यह endangered नहीं होते पाच्वे में देखीगा यह ऐसे एनिमल्स है जिनको hunt कर सकते हैं एनिमल्स जो hunt कर सकते हैं hunting allowed है ठीक है और six में plants हैं अंतर समझ में आ इतना यह clear आपको हो गया होगा इतना है इतना clear हो गया बच्चे चालिए अब आप लोग like करते रहेगा like करिए और like की बोचहार कर दो भाई ठीक है अब आपको मैं लेके चलता हूँ schedule six के बाद अगला point wildlife protection में आपको सबको पता ह इसमें बहुत सारी चीज़े tiger conservation area बनाया गया है national park बनाया गया है छे schedule बनाई गई है 1973 में project tiger भी चलाया गया यह सारी बाते मैं आपको बताता रहूंगा ठीक है अब देखते हैं कुछ बातें यहां पर देखेगा sanctuary अभ्यारण national park वगयरा की बात करते हैं conservation reserve तो national park के बारे मे आप लोग हैं भी या नहीं है बताइगा यह पता नहीं क्या हो जा रहा है national park के बारे में देखें wildlife centuries की अगर बाप करें wildlife centuries की अगर बात करा जाए तो आपको पता होना चाहिए wildlife centuries कितने हैं भारत में वन जीव अभ्यारण ने कितने बताइगे वन जीव अभ्यारण बहरत में कितने हैं यह लगवग 545 के करीब हैं पांजो पैंतालिस के करीब वन जीव अभ्यारण है यह आपको पता होना चाहिए और वन जीव अभ्यारण जो है इसमें maximum कहां पर है याद अगेगा अंडमान और निकोबार के बीच में है और अंडमा निकवार में 96 जो है 96 है wildlife centuries clear ना और MP में नंबर दो पर है मद्रदेश में यहाँ पर भी 50 30 के करीब है wildlife centuries semi protected area होता है यह आदकिएगा इसके अलबाँ अब मेन आता है national park यह बहुत important point है यह fully protected area होता है यह यादकिएगा fully protected area होता है यानि कि वन जीव पर यहाँ पर पूरा protection होता है संरक्षन होता है पूर्ण संरक्षन पूरा संरक्षन होता है national park की संक्या इंडिया में 103 है 4 है 104 नेशनल पार्क इंडिया में कितने है 104 है और इन नेशनल पार्क में पहला नेशनल पार्क कौन सा था भारत का पहला नेशनल पार्क आप लोग बताईए मैं आपका आंसर सुनना हूं मैं आपका आंसर देख रहा हूं कि भारत में कितने नेशनल पार्क है आप लोग बताईए तेजी से बताओ भारत में कुल नेशनल पार्क कितने हैं बताईए तेज बताईए नहीं बताएंगे भाई सभी लोग बता दो या बारत में कुल नेशनल पहला नेशनल पार्क देखीगा ये पहला वाला नेशनल पार्क है इसका नाम है दहेली नेशनल पार्क है ये है उत्राखंड में अगर नहीं देखे तो बताना मैं मूभ करा दूंगा कहीं और लिख दूंगा हेली नेशन पार्क जो है ये भारत का पहला नेशन पार्क है 1936 में बना था इसका नाम 1961 में बदल के कर दिया गया है जिम कॉर्बेट इसका नाम 1961 में रेनेम कर दिया गया है और इसको नाम दे दिया गया है जिम कॉर्बेट समझ मैं है 1961 Jim Corbett National Park इसका नाम हो गया है National Park का पहला point एक clear है न अब question यह आता है कि इंडिया में इंडिया में कौन से state में सबसे ज़्यादा National Park है इस अभी very good इंडिया में सबसे ज़्यादा National Park कहां पर है सबसे ज़्यादा National Park कहां पर यह बदाईए first of all आप यह बदाईए National Park सबसे ज़्यादा कहां पर है याद होगेगा MP में और दूसरे नमबर पर अंडवान निकोबार में यहाँ दोनों पर नौ नौ है मद्रदेश और अंडवान निकोबार में 9 National Park है दोनों ही जगे पर मद्रदेश और अंडवान निकोबार में दोनों ही स्थानों पर 9-9 है हाँ टोटल 104 है MP में 9 चलिए एक कोशन और आता है largest National Park कोशन है सबसे बड़ा National Park कोशन है भारत का सबसे बड़ा National Park के भी कोशन आ सकता है इंडिया में सबसे बड़ा National Park कौशन है बताईए अगर कोशन आता है इंडिया में सबसे बड़ा National Park कौशन है तो आप बताएंगे Hemis National Park Hemis National Park जो है यह याद किएगा यह है जमू कश्मीर में और Hemis National Park यही है on maximum height altitude Hemis जमू कश्मीर में नहीं सौरी अब तो यह लदाख में हो जाएगा विटा जमू कश्मीर नहीं है इसका location लदाख हो गया है लेह के पास नियर लेह ठीक है ना लेह में लदाख के पास में है और सबसे छोटा कौन सा है आपको सबसे छोटा बताना है सबसे छोटा नेशनल पार्क जो है यह है South Button South Button National Park नहीं लदाख में होगा सबसे छोटा South Button National Park है तो आज बताईए Topic मज़ेदार है ना अब देखेगा National Park का question आ जाता है और National Park को अफग्रेड करके क्या बनाया जाता है एक question आता है Biosphere Reserve का National Park को अफग्रेड करके क्या बनाया जाता है देखेगा अगला point आता है Biosphere Reserve यह मैंने पढ़ाया भी है इसमें आगे मैं बता दूँदा Biosphere Reserve है Geo Middle सक्षिट 18 है देश में इसके बारे मैं बता रहा हूँ चलिए अब आपको मिले के चलता हूँ Protected Areas में फिगरा चलिए देखेगे International Antirasties तरपर efforts जो किये गए है वो आपको बहुत important यादर दे 5th October 1948 को IUCN बना था IUCN जानते होंगे International Union for Conservation of Nature and Natural Resources अगर आपको अच्छा लग रहा है तो तुरंत like ठोकिए और इसका headquarter जो है Gland Swigeline में है 1948 में बना IUCN इस पर question भी आ सकता है और इस बार आपको NDA में यहां से question मिला था और मिलेगा बराबर मिलता है विटा यह यादर किएगा question मिलेगा मिलेगा 29 अपरेल 1961 में WWF की स्थापना हुई थी जिसका headquarter जो है Morgas Swigeline में है और इस पर देखे Panda का photo है इसके logo इसका logo देखे IUCN और WWF का दोनों का logo आपको दिख रहा होगा ठीक है ना दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है इसके अलावा देखना IUCN जो है एक बनाता है Red Data Book maintain करता है और यह Red Data Book जो है यह record रखता है Animals का जो खत्रे में है जिसमें से endangered, vulnerable, rare, extinct species रखे जाते है एक question बहुत important है M.A.B. यह वाला जो दिखा है सबसे चौथा point देखे Map यह इसपर 2020 में question आया था Man and Biosphere Reserve Program यह 1971 में launch हुआ था 1971 launched by UNESCO और इसमें दुनिया भर के बहुत सारे जगों पर Man and Biosphere Reserve Program को लगाया गया जिसे इसने UNESCO ने एक बना रखा है World Network of Biosphere Reserve WNBR दिख रहा है WNBR इसमें 703 total Biosphere Reserve है 124 countries में World Network of Biosphere Reserve में अगर बात की जाए तो there are 703 total Biosphere Reserves in 124 countries ठीक है ना countries across the world एक मनेट रुचे पूरे globe में हाँ यह जो है पावर हाँ चले इंडिया में देखेगा इसी तरह से आपको यहाँ पर याद रखना है इंडिया में 18 Biosphere Reserve है याद रखेगा भारत में 18 Biosphere Reserve है और पन्ना Biosphere Reserve जब इसमें इंक्लूड हुआ है World Network में तो World Network में इंडिया से कितने हो गए बाहर 2000 में नेलगरी को World Network में पहली बार क्रिया गया था और 2008 में कॉट्चन जोगा यह 11 मां था और 2020 में इसी साल अभी नवंबर महिने में इंक्लूड किया गया है नवंबर में पन्नाव को इंक्लूड किया गया है और यह 12 मां है ठीक ना तो इंडिया में Biosphere Reserve कितने है यह कोशन देखे अब मैं आपको बता रहा हूँ इंडिया में Biosphere Reserve कितने है इंडिया में Biosphere Reserve कितने है 18 क्लियर है न और WNBR जो है यह UNESCO का है World Network of UNESCO का World Network of Biosphere Reserve जो है UNESCO का World Network of Biosphere Reserve जो है इसमें अगर देखा जाए तो 703 है और इस 703 में इंडिया से कितने है 12 है इंडिया में जो पहला Biosphere Reserve था इंडिया में फर्स्ट Biosphere Reserve कोन था निलगरी 1986 में वही निलगरी यहाँ पर भी नंबर वन पर आया था इन निलगरी यहाँ पर भी यह कोशन आया था इस बार 2020 NDA इंडिया 2020 में कोशन आया था और वर्ल नेट वर्क में इंडिया से 12 कौन है 12 यहाँ दखिएगा नॉब्बर 2020 में पन्ना को इंक्लूड किया गया है पन्ना Biosphere Reserve और पन्ना Biosphere Reserve कहाँ पर है यह है MP मत्रदेश में हीरा पन्ना आपने सुना भी होगा हीरा पन्ना वगेरा सुनते हैं न वही है किसी को कोई दिक्कत कोई प्रॉलम नहीं न तो ऐसे ही आप लोग पढ़िए बढ़ियां से मेहनुत करते रही है और आप लोगों को यह समझ में आ रहा है और उस तरह से इंडिया से इंक्लूजन बारा है और वज़े एकसो चौबिस देशों से साथ सो तीन है ठीक है ना बात तमझ में आया अब यह इधर भागने लगा पता नहीं क्या है चले आगे बढ़ें नेक्स पॉइंट इतना क्लियर है यहां तक क्लियर है और आगे बढ़ाया जाए देखेगा यह 12 है बाइस पे रिजर्व जो इंडिया के है इसमें मैन एन बाइस पे रिजर्व में मैब में आते है यह इंडिया के पहला जो है नेलगरी है फिर गल्फ अप मनार आया सुंदर्मन, नंता देवी, नौकरे, पंचमणी, शिंडिपाल, असनाग मारमर कंटक, ग्रेट निगुवार, अगस्ते मलाई और यह खक्चिन जोगना 2018 में और पन्ना बाइस पे रिजर्व 2020 नवेंबर महीन में अभी यह दिसंबर चलना है न, मैं नवेंबर की बात कर रहा हूँ, तो यह पूरा आपको याद होना थे, यानि कि इंडिया में बिलगिरी, तमिलनाडू, केरल, करनाटक का पहला था, 1986 में और नन्दा देवी, उत्राखंड में और नोकरेक, यह दोनों 1988 में थे, यह ख्लियर है न, चले, अब आप आज के लिए बस इतना ही रहने दे, 18 के 18 बाइस को रिजर्व यहाँ पर बताएंगे हैं, ठीकर न, पढ़ लिजे, मेरे पास बहुत सारे मैटर है, मैं आपको बहुत सारी चीजे मैं बता सकता हूँ, यह सारी चीजे जो मैंने बताया है, वो एक बार देख लिजेगा, अगर कहीं कोई दिक्कत होती, बताएगा, आप इसी तरह से और बढ़ियां पढ़ना चाहते हैं, तो हम यूज़ करने पर आपको 10% का एक्स्ट्रा बेनिफिट भी मिल जाता है, सब्सक्रिशन फी जैसे 4000 कि है, तो 36 सो हो जाती है, ठीकर ना, किसी को कोई मन में शक्त सुबा हो, तो बताएगा, याद रखेंगे, ठीकर ना, किसी भी तरह की दिक्कत नहीं होनी चाहिए, बच्च तो इसके अलावा, एक और बैच आ रहा है, अशो का और एक बैच आ रहा है, चार चार प्लस बैचेस चलने लगातार, और इन सारे प्लस बैचेस में मैं आपको GS पढ़ाता हुआ देखूँगा, GS देखेगा, यहाँ पर भी है, और यहाँ पर भी है, GS, क्लियर है न, GS मैं ह ही पढ़ा रहा हूँ, पूरा GS, GS मनता है हिस्ट्री है, जोग्रफी है, और पॉलिटी है, यानि सिविक्स और इकोनोमिक्स है, तो इन सभी बैचेस में आप मुझे देखेंगे और पाएंगे, कि मैं आपको बढ़ा रहा हूँ, मेरा रेफरल कोड आपको मैं फर से लिख द करेंगे, तो ये बैच, कोई भी बैच, सारा बैच यूज़ कर सकते हैं, सारा देख सकते हैं, all the courses, all the courses and all the batches, मेरे यूज़ करने पर भी देख सकते हैं, ठीकर ना, प्लस जॉइन करिए, ठीकर न, बच्चों आज के लिए बस इतना ही, प्लस जॉइन करिए, और मिलते हैं, क्लास में, आप जल्दी-जल्दी आप अनेकेडमी पर एप डाउनलोड करिए, एप डाउनलोड करने वाद मेरा नाम सुनील कुमार गुपता, मेरी प्रोफाइल फॉलो करिएगा, आपको बहतरीन classes देने के लिए मैं सदा तत पर रहता हूँ, सुनील कुमार गुपता नाम